आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, दिया गया है प्रश्न में हमें वक्र y बराबर cos x का वर्ग cos वर्ग x तथा x अक्ष x बराबर जीरो और x बराबर पाई से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए बोला गया। तब दोस्तों हम यहाँ से हल करते हैं। हल हमें दिया गया है y बराबर cos वर्ग x तथा हमें x बराबर जीरो से x बराबर पाई के मध्य ग्राफ निकालना है। तब दोस्तों हम यहाँ से देख सकते हैं कि cos वर्ग का जो ग्राफ बनेगा दोस्तों कुछ इस प्रकार बनेगा। यहाँ पर ये पाई बाई दो में जीरो तथा ये नीचे से जाता है तो यहाँ पर वर्ग दिया है तो ये पुनः ये हो जाएगा तीन पाई बाई दो तथा ये इस प्रकार चलते जाएगा क्योंकि ये वर्ग दिया है तो सब धनात्मक होगा। तब यहाँ से ये एक तथा ये जीरो तथा हमें निकालना है दोस्तों पाई तक का, तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि ये जो मान हो जाएगा दोस्तों यहाँ से ये मान पाई। तब यहाँ तक पाई हो गया दोस्तों। तो हमें निकालना है इस वाले भाग का क्षेत्रफल तथा इस वाले भाग का क्षेत्रफल। तब हम यहाँ से कह सकते हैं कि क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें सबसे पहले जीरो से पाई बटे दो में कॉस वर्ग x dx तथा धन पाई बटे दो से पाई तक, पाई बटे दो से पाई तक कॉस वर्ग x dx। तब हमें जो क्षेत्रफल प्राप्त हो जाएगा दोस्तों वो कुछ इस प्रकार होगा, जीरो पाई बटे दो कॉस वर्ग x को लिख सकते हैं हम एक धन कॉस दो एक्स बटे दो डी एक्स धन उसी प्रकार पाई बटे दो से पाई तक एक धन कॉस दो एक्स बटे दो ये डी एक्स। तब यहाँ से हम हल करते हैं तो एक बटे दो सबसे बाहर हो जाएगा और यहाँ हो जाएगा x ये धन साइन दो एक्स बटे दो जीरो से पाई बटे दो धन एक बटे दो उसी प्रकार यहाँ से भी बाहर ये हो जाएगा x धन साइन दो एक्स बटे दो पाई बटे दो से ये पाई। तब यहाँ से हमें दोनों से एक बटे दो को हम बाहर निकाल लेते हैं तो ये कुछ इस प्रकार एक बटे दो तथा यहाँ पाई बटे दो ऋण जीरो धन साइन पाई का रखेंगे तो जीरो तथा ये जीरो धन यहाँ से हो जाएगा एक बटे दो पाई ऋण पाई बटे दो धन साइन दो पाई का मान ज़ीरो तथा साइन पाई का भी मान यहाँ से ज़ीरो हो जाएगा तो हमें प्राप्त होता है यहाँ से पाई बटे चार धन पाई बटे चार। तब हमें यहाँ से जो क्षेत्रफल प्राप्त होता है y बराबर कॉस स्क्वायर वर्ग x का वो हो जाता है यहाँ से दो पाई बटे चार। तब हम इसे लिखते हैं पाई बटे दो वर्ग इकाई, जो कि यह सही क्षेत्रफल है। आशा करता हूँ कि दोस्तों आपको यह प्रश्न का हल समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।